तार्ग महता का उल्टा चस्मा जो कि हमारे इंडिया का सबसे पॉपुलर सो था आखिर मैं सब था में क्यों बोर रहा हूँ आखिर ऐसा क्या हुआ कि तार्ग महता का उल्टा चस्मा अब उतना पॉपुलर नहीं रहा है भाई स्थर्ग में तक उल्टे चस्मा के पुराने एपिसोड जिन में क्लिर रिटी तो बिलकुन नहीं थी भाई लेकिन देखने को हमें इतना मज़ा आता था भाई स्थर्ग में तक उल्टे चस्मा की First 1000 एपिसोड के मैं बारे में कुछ नहीं कह सकता हूँ बाई क्योंकि वे इतने सांदार थे वाई उनके बारे में कुछ काही नहीं जा सकता है उनमें कोई खराबी निकाली नहीं जा सकती है इन 2000 एपिसोड के बाद जो थारम मैता के एपिसोड आने सुरू होए हैं क्लियर्टी बले ही वड़ गई हो लेकिन उसमें जो सस्पेंस था जो कोमेडी थी जो मज़ा था सब कुछ खतम कर दिया है भाई इनोंने एक तो इनके जो कैमेस्ट्री थी पहले इनमें लड़ाई रहती थी और उसे देखने में भी काभी मज़ा था था अब यह इतने जादा भाई चारे से रहने लगे हैं भाई उसमें बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा है पहले इन लोगों में भाई बात बात में लड़ाई होती थी लड़ाई में हमें कॉमेडी देखने को मिलती थी भाई उस कॉमेडी में ही मज़ा था अब जो fault यह भी है भाई उसके characters के बारे में तारग मैता के जो main characters थे सब को बदल दिया भाई टप्पू, दैभाबी, तारग मैता, अंजली, सोडी एंड यार अब कितने characters बदले जाएंगे अंजली इन सब ने 100 को छोड़ दिया है अब मैं guarantee के साथ कहता हूँ जिस दिन जेठा लाल ने यह 100 छोड़ा भाई 100 बिल्कुल rate पिड़ जाएगी और यह 100 बंद हो जाएगा अगले एक साल के अंदर आखिर तारग मैता का उल्टर जस्मा का 100 वाई 2008 में स्टार्ट हुआ था और आप देख सकते हो 2023 चल ला है लगबग 15 साल से उपर इस 100 को हो चुके हैं भाई और 15 साल उसे हमें entertain करता आ रहा है हाला कि 13 साल कर रहा है इसने पिछले दो साथ जब से दैप आभी गई है तब से तो इसमें रैंकिंग बिल्कुली डाउन होने लगी है बली तरग मैता को छोड़ने के सबके अपने अपने रीजन्स थे लाइक टप्पो को तीसरी बार बदला है भाई बली उनके अलग-अलग रीजन्स थे बट यार उससे सो में थो थोड़ी खराबी आई है सो में इतना इंट्रेस्टिंग नहीं लग रहा है बाइदाव यार मैं आज भी इतार में आता को टाचस मक्रून ओल्ड एपिसोर्ड को मिस करता हूं और उन्हें देखता में वह बाई आप देखते हैं तो बाई कमेंट में जूरू बताना दर वाई चैनल को सब्सक्राइब बाई